Gyan24 में Suman Sharma का प्यार भरा नमस्कार। आप सभी को आज एक बहुत ही शक्तिशाली व्रत के बारे में बताने जा रही हूँ। ये व्रत करने वाले की सभी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं, ऐसी ही मान्यता है और होती भी हैं। ये व्रत है माँ काली का। माँ काली के व्रत के बारे में ज़्यादातर प्रचलित यही है कि मंगलवार और शनिवार को इनका व्रत किया जाना चाहिए। एक संकल्प के साथ आप इनका व्रत करते हो, या तो ग्यारह मंगलवार करें या फिर ग्यारह शनिवार करें। शुक्रवार को भी कहते हैं कि माँ काली का व्रत कर सकते हैं। ये सारे दिन तो ऐसे हैं जिनमें आपको संकल्प करने होते हैं ग्यारह या 21 का। एक दिन जो बहुत ही इम्पोर्टेंट है और आप सिर्फ एक दिन भी कर लो तो भी आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होनी सिद्ध हैं। वो दिन है अमावस्या का। अमावस्या की रात्रि को माँ की पूजा अगर विधि विधान से की जाए और सच्चे दिल से माँ का की भक्ति की जाए, उनकी अर्चना की जाए, तो भी आपके सारे मनोकामनाएं, सारे मनोरथ सिद्ध होते हैं या किसी बड़े परेशानी में आप घिरे हुए हैं तो उससे बाहर निकल जाते हैं। जिन लोगों को ब्लैक मैजिक की प्रॉब्लम्स हैं, जिनको लगता है कि उनके घरों में कोई नेगेटिव एनर्जी है या किसी का कर्स है उनके ऊपर, वो लोग भी माँ काली के इस व्रत को अगर एक दिन भी कर लेते हैं तो भी उनको बहुत ज़्यादा फल मिलता है और उन्हें पॉजिटिव एनर्जी मिलती है, प्रोटेक्शन मिलता है। इनके व्रत को करने के कई सारे तरीके हैं, लेकिन सिंपल हम अपने आ, हिंदू रिलीजन में जानते हैं कि कोई भी व्रत का मतलब सिर्फ इतना है कि सुबह से आप नहा धो करके जिस भी देवी देवता का संकल्प आपने लिया है व्रत करने का, उनके मंत्रों का जाप आपको निरंतर दिन भर करना है, उनका नाम जाप आपको करते रहना है। कोशिश यही करनी है कि आप कोई भी अन्न का सेवन ना करें, अन्न का सेवन नहीं होना चाहिए, मतलब अनाज आप नहीं खाओगे। आप फलाहार ले सकते हैं अगर आपको हेल्थ इश्यूज़ है। पानी खूब पी सकते हो, जूसेस आप ले सकते हो। इतना करके आपको सारे दिन व्रत रखना है, ठीक है। अमावस्या के दिन अगर आप व्रत कर रहे हैं तो आप मध्य रात्रि में इनकी पूजा करोगे। मध्य रात्रि का मतलब हो गया बारह बजे के आसपास आप माँ काली की पूजा करेंगे। विधि विधान से पूजा कर सकते हैं। माँ की स्थापना कीजिए, जोत जलाइए अखंड, लाल रंग का फूल चढ़ाइए, काले रंग का वस्त्र बिछाइए। आप भी कोशिश कीजिए कि अगर ब्लैक पहन सकते हो तो ब्लैक पहनो, ठीक है। इस तरह से करके और माँ को पूरा अच्छे से उनके सारे भोग चढ़ाइए, उनका श्रृंगार चढ़ाइए। जिस तरह से विधि विधान से हम करते हैं वैसे ही पूजा करनी है। आपको एक कलश भी बना के रखना है। कलश का मतलब सिंपल ये है, आप एक कलश लेके उसमें पानी भरिए, उसके ऊपर एक नारियल की स्थापना कीजिए और फिर उस पर स्वास्तिक का चिन्ह बनाइए, उसको धूप दीप दिखाइए, माँ को धूप दीप दिखाइए, बैठ करके ओम क्रीम कालिकाय नमः इस मंत्र का जाप एक सौ आठ बार रुद्राक्ष की माला से माँ के सामने कीजिए। अपनी मनोकामना के लिए माँ से प्रार्थना कीजिए। जो भी मनोकामना मनोरथ आपको सिद्ध करने हैं, पूरे करने हैं, अपनी विशेष मैनिफेस्ट करनी है, उनके लिए माँ से प्रार्थना कीजिए।
आ, क्यों कहते हैं कि माँ काली की, की से की गई प्रार्थनाएं या उनका किया गया व्रत किसी भी मनोरथ को सिद्ध करता है? उसके पीछे का कारण सिर्फ ये है कि जब हम माँ काली की आराधना करने लगते हैं तो हमारे कर्म काफ़ी हद तक कट जाते हैं, क्योंकि हमारे और हमारे विशेष के बीच में अगर कोई बहुत ज़्यादा ब्लॉकेज क्रिएट करता है तो हमारा खुद का कर्मा, और अगर हमारा कर्मा पॉजिटिव हो जाता है, अगर हमारा कर्मा कट जाता है, तो हम देखेंगे कि फिर हमारे और हमारे विशेष के बीच में जो रुकावटें थीं वो ख़त्म हो जाती हैं और हम अपनी विशेष को जल्दी से मैनिफेस्ट कर पाते हैं। रात के टाइम पे जब आप माँ की पूजा करने बैठें, सारे सामान का इंतज़ाम पहले से कर लें। फिर ये मैं अमावस्या की रात के लिए बता रही हूँ। इसके बाद जब आप पूजा करने बैठें तब माँ के व्रत का व्रत की जो कथा है उसका श्रवण ज़रूर करें, ज़रूर उसको सुने पढ़ें और फिर माँ के जो मैंने आपको मंत्र बताया उन मंत्रों को जाप ज़रूर करें 108 बार। अच्छे से माँ से विनती प्रार्थना करें, फिर आप आराम से सो जाएं। सुबह उठ के कलश का पानी आप तुलसी क्यारी में डाल दीजिए, पौधों में डाल दीजिए और जो नारियल है, श्रीफल है, उसको माँ के सामने ही फोड़िए जहाँ पे आपने आसन लगाया था। प्रसाद के रूप में माँ को अर्पण कीजिए, खुद भी खाइए, बाकी सबको बांटिए। श्रृंगार जो आपने चढ़ाया है माँ को, वो श्रृंगार आप मंदिर में जाके दान कर सकते हैं, नहीं तो आप खुद भी या फिर अपने माता पिता माता को दे सकते हैं कि वो इस श्रृंगार को अपने ऊपर इस्तेमाल कर पाए। माँ को हमने चढ़ाया है तो आप दे सकते हैं, ठीक है। ये तो अमावस्या के व्रत के लिए हो गया। अगर आप शुक्रवार, मंगल मंगलवार, शुक्रवार या शनिवार, इन तीनों दिनों में से कोई एक दिन सेलेक्ट करते हैं और एक संकल्प के साथ करते हैं कि हमें 11 मंगल करने हैं या 21 मंगल करने हैं, इस तरह से शुक्रवार या शनिवार के लिए संकल्प करते हैं, तो आपको किसी भी एक दिन से शुरुआत करनी है और हर हफ्ते के उसी पर्टिकुलर दिन पे, चाहे वो मंगल हो, शुक्र हो या शनि हो, जिस भी वार को आपने सेलेक्ट किया है उस वार को 11 होने तक आपको वो व्रत करने हैं। अगर आप राजस्वला यानी कि पीरियड्स में होते हैं तो उस पर्टिकुलर हफ्ते को छोड़ देंगे आप, उसको छोड़ करके आगे का काउंट कंटिन्यू रखेंगे। 11 जब 11 या 21 जो भी नंबर का संकल्प आपने लिया है, जब वो पूरा हो जाए तब फिर आप उसके लास्ट वाले, सपोज आपने 11 रखा है तो 12वें शुक्रवार, शनिवार या मंगलवार, उस दिन आप इस व्रत का उद्यापन करेंगे। उद्यापन बहुत इंपॉर्टेंट है। उद्यापन वाले दिन सबसे पहले हम क्षमा याचना करते हैं कि इतने दिन जो हमने व्रत किया उसमें अगर कहीं हमसे कोई गलती हो गई, त्रुटि हो गई, तो उसके लिए हमें क्षमा कीजिए। उसके बाद हम धन्यवाद करते हैं कि माँ ने हमारा साथ दिया इस व्रत को करने के लिए। बहुत से लोगों का व्रत खंडित हो जाता है, बीच में ही टूट जाता है, तब उनकी विशेष वहीं समाप्त हो जाती हैं, हो ही नहीं सकती।
ओके, सो जब हम कोई संकल्प लेके करना शुरू करते हैं तो ध्यान रखिए बीच में बहुत सारी रुकावटें आती हैं, बड़े सारे टेस्ट होते हैं, शायद आपके एनर्जीज लेती हैं टेस्ट, और तब जाके जो लोग पूरा कर पाते हैं, उद्यापन अच्छे से कर पाते हैं, उनकी विशेष मैनिफेस्ट होती है। ये सारी चीज़ें हैं, आ, सारी मान्यताएं हैं, और मान्यताएं नहीं, ये सारे होते ही हैं। आप करके देखिए, आपको अपने आप अनुभव होगा। ओके, सो इस तरह से आप लोग व्रत कर सकते हैं। अगर आप कालका मंदिर जो कि दिल्ली में स्थित है, अगर यहाँ पे आसपास में रहते हैं तो कोशिश कीजिए कि आप अपने व्रतों के दौरान एक बार माँ के दर्शन उनके स्थान पे जाके ज़रूर करें। जब हम इस तरह के स्थान पे जाते हैं वहाँ पे एनर्जीज एक्टिव होती हैं और आपको कृपा मिलती है। कृपा मिले, आपके लाइफ में प्रोटेक्शन रहे, इस चीज़ के लिए माँ काली आपके साथ हमेशा रहेंगी। व्रत कथा हर वार को पढ़नी है। ओके, बाकी डिटेल्स की और अच्छे से कैसे करें, आप अपने घर के पास जो मंदिर हैं उनमें जाके पंडित जी से पूछ सकते हैं, नहीं तो खुद भी आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं। नहीं तो आप जो व्रत की किताब की कथा कथा की किताब लाएंगे उसमें भी आपको बहुत अच्छे से डिटेल मिल जाएगा। सच्चे मन से कीजिए, सच्चे दिल से कीजिए, आपके व्रत ज़रूर सफल होंगे, आपकी मनोकामनाएं ज़रूर पूरी होंगी। माँ काली का आशीर्वाद आप सब पे बना रहे। माँ काली आप सबकी मनोकामनाएं जल्दी जल्दी पूरी करें। इसी के साथ विदा लेती हूँ। धन्यवाद।